बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Class six, subject English, lesson number eleven, zoo hospital. आज लेसन नंबर इलेवन की एक्सरसाइज का सेकंड लेक्चर है, पेज नंबर है one one nine. Let's start. B part से हमने स्टार्ट करना है। Tick the right choice to fill the fill in the blanks in each statement. Her statement में आपने जो ब्लैंक है उसको सही चॉइस से टिक करना है। टिक कर लें या फिल कर लें। The animals like, first वाली है जी, animals like to live in their natural dash. जानवर अपनी कुदरती डैश में रहना पसंद करते हैं। तो क्या होंगे कुदरती? हाउसेस, प्लेसेस, सराउंडिंग्स या बुशेस। तो जानवर अपने रहते हैं जी सराउंडिंग्स में, नेचुरल सराउंडिंग्स जो होती हैं, कुदरती माहौल में। तो हाउसेस, ब्रशेस और प्लेसेस जो हैं वो नहीं आएगा, बल्कि आएगा सराउंडिंग। इसी तरह सेकंड वाला देखते हैं, the expert doctors look after dash in a zoo hospital. जो माहिर डॉक्टर हैं वो जानवरों के अस्पताल में या चिड़ियाघर के हॉस्पिटल में देखभाल करते हैं। किसकी देखभाल करेंगे जो माहिर डॉक्टर हैं और Zoo Hospital में? तो वो करेंगे जी एनिमल पेशेंट्स की। तो इसमें आ जाएगा एनिमल पेशेंट्स, सी वाला। मैं इसको साथ में ना इंसर्कल भी कर देती हूँ ताकि थोड़ा सा क्लियर हो जाए, ठीक है। अब है जी नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाला है जी थर्ड वाला, the doctor dash the ways how the animal should be made to take medicine. Doctors क्या करते हैं, तरीके तलाश करते हैं कि किस तरह जानवर को दवाई दे, दी जाए। तो क्या करेंगे, द डॉक्टर फाइंड्स। फोर्थ वाला है जी, the dash has great liking for potatoes. कोई जानवर है जिसकी आलूओं के, जो आलूओं को बहुत पसंद करता है, तो हमने पीछे चैप्टर में पढ़ा था कौन था, एलिफेंट था। तो elephant had a great liking for potatoes. इसी तरह नेक्स्ट वाला देखें, अभी हमने इसको आंसर क्वेश्चन में भी देखा है, giraffe has liking for dash, अभी किया था लोफ ऑफ शुगर, यानी ज़राफे जो हैं चीनी की टिक्किया को पसंद करते हैं। और लास्ट वाला देखें, लास्ट वाला है जी spoonbill mostly lives on dash, ये भी अभी हमने क्वेश्चन आंसर में देखा है कि जो बगले हैं वो किस पे रहते हैं, फ़िश पे। तो ये हमारे सिक्स के सिक्स जो स्टेटमेंट थी, जो फिलिंग दी ब्लैंक थी, वो हमारा हो गया पार्ट कंप्लीट। नेक्स्ट पार्ट आप देखें जी, ग्रामर का पार्ट है और एग्जाम्पल भी दी हुई है और बॉक्स में भी दिया हुआ है। ट्रांजिटिव वर्ब्स, ट्रांजिटिव वर्ब्स होते हैं जी मुतअद्दी अफ़आल, ठीक है। अब मुतअद्दी अफ़आल होते क्या हैं, उर्दू तो मैंने आपको बता दी। When a verb has an object that receives the action of verb, जब एक वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है, यानी वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है और वो एक्शन ऑफ वर्ब, और वो उस वर्ब का या उस फेल के जो अमल है उसको uh, क्या करता है, रिसीव करता है, या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं जिस पर फ़ेल का एक्शन वकू पजीर हो रहा हो, ठीक है। एक फ़ेल का एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट को मफूल कहते हैं, या आप इस तरह कर लें, उर्दू मैंने आपको बता दी है लेकिन अब मैं इंग्लिश में आपको बताऊंगी। एक वर्ब का एक ऑब्जेक्ट है और वो जो वर्ब है वो उस, अ, जो, अ, अमल है, एक्शन है, उसको, उस पे उसका अमल वकू पजीर होता है, ठीक है। एक वर्ब का एक ऑब्जेक्ट है और वो ऑब्जेक्ट उस वर्ब के अमल, अ, को वकू पजीर करता है, यानी उस पे उसका अमल जो है वकू पजीर हो रहा है, तो हम कहते हैं कि वर्ब जो है वो ट्रांजिटिव है। अब कैसे, एक एग्जांपल उसने दी है, ये देखें, a doctor gives a pill, doctor क्या देता है, अ पिल। अब देखिए यहाँ तक बात ख़त्म नहीं होती, ये देखिए अगर मैं आपको कह दूँ अ डॉक्टर गिव्स, डॉक्टर देता है, तो ये बात ख़त्म नहीं हुई। गिव्स जो है वो वर्ब है, तो बात जो है वो चल रही है, डॉक्टर क्या देता है, और डॉक्टर गिव्स आ पिल, तो यही उसने कहा है कि ये वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है, और जो ऑब्जेक्ट है वो वर्ब का एक्शन जो है वो रिसीव करता है, यानी इसके बगैर, यानी अगर मैं, अ, पिल्स ना लिखती तो ये वर्ब का जो एक्शन है ये क्लियर नहीं हो रहा था, तो इसलिए ये गिव्स के बाद लाजमी तौर पे ऑब्जेक्ट आना था। और ये ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, इसका वर्ब का एक्शन को रिसीव कर रहा है। तो ये एग्जाम्पल है ट्रांजिटिव वर्ब्स की। और इस तरह अगर आप नेक्स्ट देखें, अ ह्यूमन पेशेंट गेट्स, एक इंसानी जो मरीज़ है, इंसान मरीज़ गेट्स हासिल करता है, क्या हासिल करता है, फिक्रा ख़त्म नहीं हो रहा, तो क्या हासिल करता है जी, अ मेडिसिन। तो गेट्स जो है वो है वर्ब और आ मेडिसिन जो है वो है ऑब्जेक्ट, और ये भी बात कंप्लीट नहीं हो रही जब तक हम ऑब्जेक्ट ना लिखें। तो ये ऑब्जेक्ट जो है ए मेडिसिन, ये किसके एक्शन को रिसीव कर रहा है, गेट को। क्या हासिल कर रहे हैं जी, ए मेडिसिन। ये होते हैं ट्रांजिटिव वर्ब्स, जो कि क्या करता है, receives. A verb has an object, और वो ऑब्जेक्ट क्या करता है, receive the action of verb. अब ये पिल जो है ये क्या कर रही है, वर्ब के एक्शन गिव्स को रिसीव कर रही है। और यहाँ पे आप देखें मेडिसिन एक वर्ब ऑब्जेक्ट है, ये गेट्स के एक्शन को रिसीव कर रहा है। यानी इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं मुतअद्दी अफ़आल या ट्रांजिटिव वर्ब जो होते हैं उनके बाद ऑब्जेक्ट लाजमी आता है। अब है जी पेज नंबर 120, वही आपने ट्रांजिटिव वर्ब्स को जहन में रखना है, उसकी उससे रिलेटेड एक्सरसाइज उसने दी हुई है। Complete these sentences with objects, इन सेंटेंसेस को आपने ऑब्जेक्ट से फिल करना है। तो पहले आप अंडरस्टैंड कर लें, आई सोल्ड मैंने बेचा, ये भी कंप्लीट नहीं हो रहा। आई टुक मैंने लिया, आई बोट मैंने ख़रीदा, आई अंडरस्टूड मैंने समझा, और आई रोट मैंने लिखा। अब देखिए ये बात कंप्लीट नहीं हो रही, ये वर्ब हैं सारे, इन वर्ब के बाद कोई ना कोई जो है वो ऑब्जेक्ट लाजमी आएगा, तो इस वजह से ये वर्ब जो हैं डेट आर ट्रांजिटिव वर्ब्स, जिनके जिनके बाद ऑब्जेक्ट लाजमी आएगा। तो कुछ भी आप इसका सेंटेंस बना सकते हैं। आई सोल्ड आ हाउस, मैंने एक घर को बेचा। और आई टुक, इधर हम कर लेते हैं टी, मैंने चाय पी या चाय ली। आई बोट, मैंने ख़रीदा, क्या ख़रीदा, बुक कर लें या बैग कर लें। आई बोट आ बैग, मैंने एक बस्ता ख़रीदा। आई अंडरस्टूड आंसर, मैं जवाब को समझ गया। आई रोट आ लेटर, ठीक है। अब ये देखें ये सारे वर्ब जो हैं ट्रांजिटिव हैं जिनके बाद ऑब्जेक्ट लाजमी आएगा। ये कंप्लीट नहीं हो रहा था सेंटेंस ऑब्जेक्ट्स के बगैर, तो इन वर्ब्स को हमने कहा ट्रांजिटिव। अब अगर आप इधर देखें, अब ये इनट्रांजिटिव वर्ब्स कहा है जी, वो क्या है, when the verb doesn't have an object, जब वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, एंड नथिंग रिसीव्स एक्शन, और कोई भी जो अमल है वसूल नहीं हो रहा होगा या वकू पजीर नहीं हो रहा होगा, ठीक है ना, वर्ब तक कहाँ बात ख़त्म होगी, कोई आगे नेक्स्ट चीज़ नहीं है, तो we say that verb is intransitive. तो ये क्या है, इनट्रांजिटिव वर्ब है। और उर्दू में अगर आप देखें इनट्रांजिटिव को कहते हैं लाजिम अफ़आल, वो मुतअद्दी था और ये है जी लाजिम अफ़आल। तो एग्जाम्पल भी इसकी दी हुई है। आई द बर्ड क्राइड, परिंदा जो है क्राइड आप कहते हैं चिल्लाया या चीखा, और द एलिफेंट कफ्ड, हाथी को खांसी आई या हाथी खांसा। अब देखिए इसके आगे हमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है, ये बात यहीं तक कंप्लीट हो गई है, क्राइड तक और कफ तक। तो ये जो वर्ब्स हैं डेट आर इनट्रांजिटिव। और इसी से रिलेटेड आगे एक्सरसाइज दी हुई है। अच्छा जी, ये हैं जी ट्रांजिटिव वर्ब्स, इनको हमने सेंटेंसेस में यूज़ करना है तो करते हैं, इनके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। फर्स्ट वाला है जी स्लेप्ट, सोया, सेकंड फॉर्म दी हुई है, तो हम ऐसे कर सकते हैं एट टेन ओ क्लॉक आई स्लेप्ट, ठीक है, मैं दस बजे सो गई, तो इसके बाद वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट नहीं आया। क्राइड, ही क्राइड, वो चिल्लाया। फेल, अब हमने ऑब्जेक्ट नहीं इसके बाद रखना है, इसे थोड़ा सा बनाने में थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही है। आई फेल, मैं गिर गई, तो गिरने का मतलब होता है हमेशा फेल के साथ डाउन है, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये प्रेपोजिशन है जो यूज़ हो रही है। जैसा आई फेल डाउन। आगे है रैन, रन की सेकंड फॉर्म है in race I also ran, यानी कि उसने कहा है कि दौड़ में मैं भी दौड़ा। फिर है जी रोज़, भर जाना। In the class my voice, मेरी आवाज़ रोज़ भर गई। सेकंड फॉर्म दी हुई है सारी, तो इसके बाद कोशिश करनी है कि आपने ऑब्जेक्ट नहीं लगाना। ऑब्जेक्ट लगाएंगे सेंटेंसेस तो बहुत बनते हैं, लेकिन हमने इनट्रांजिटिव वर्ब्स को यूज़ करना है सेंटेंसेस में, ताकि फ़र्क पता चले कि इनट्रांजिटिव क्या है। जैसे हमने ये फिल दी ब्लैंक्स की थी, तो कोशिश यही करनी है कि इनट्रांजिटिव वर्ब्स ही ये रहें। Slept at ten o'clock I slept, cried he cried, fell I fell down, ये प्रपोजिशन है, ये ऑब्जेक्ट नहीं, अ, नहीं है। रेन है, I in race I also rain, और रोज़ है जी, in the rose my voice, in the class my voice rose, मेरी आवाज़ क्लास में भर गई। अच्छा जी, अब नेक्स्ट पार्ट है make sentences of following words. अब आपको वर्ब्स दिए हुए हैं, वर्ड्स दिए हुए हैं जिनके वर्ब हैं, इनसे आपने सेंटेंसेस बनाने हैं और आपने बताना है आया वो ट्रांजिटिव बने हैं या इंट्रांजिटिव बने हैं। तो फर्स्ट वाला स्टार्ट करते हैं, laugh, they laugh at me, वो मुझ पे क्या करते हैं, हंसते हैं। फिर है जी फॉलो, फॉलो का सिंपल सा हम कर लेते हैं, वी शुड फॉलो इस्लाम, हमें इस्लाम की पैरवी करनी चाहिए। और है अगला buy, I buy a car, मैं एक गाड़ी ख़रीदता हूँ। फिर है जी वीप। अब अगर आप देखें तो ये सारे के सारे जो है ना ये इनट्रांजिटिव बनेंगे, क्योंकि अगर इसकी फॉर्म चेंज करेंगे तब जाके, अगर आप ऊपर वाला सेंटेंस यूज़ करें तो सेकंड फॉर्म हो तब हम इसको इंट्रांजिटिव बना सकते हैं। लेकिन चूँकि हमें उसने वीप दी, हम यूज़ कर सकते हैं, वेप्ट भी कर सकते हैं, वीपिंग भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे हम सूट करेगा वैसे करेंगे। इसका कर लेते हैं ही इज़ वीपिंग कर लें, सिर्फ मैंने इसको डिफ्रेंसिएशन करने के लिए आपको बताया है, लेकिन अगर वैसे आप करें तो आ जाएगा ही वीप्स इन दी क्लास। ये मैं आपको बताती हूँ मैंने क्या किया है। आगे है जी clean, I clean my teeth, मैं अपने दांत साफ करता हूँ। अच्छा, अब मैंने क्या किया है, उन्होंने दी हुई है laugh, follow, buy, weep, clean, ये सारी फर्स्ट फॉर्म है। और अगर हम फर्स्ट फॉर्म को ही यूज़ करें तो फिर आप देखें उसके बाद ऑब्जेक्ट लाजमी आएगा। ऊपर जो सारा था बी वाला पार्ट, उसमें हमने सेकंड फॉर्म यूज़ की थी। अब देखें दे लाफ एट मी, वो मुझ पर हंसते हैं। वी शुड फॉलो, हमें इस्लाम की पैरवी करनी चाहिए। अब देखें लाफ के बाद ऑब्जेक्ट आ रहा है, फॉलो के बाद इस्लाम आ रहा है, बाय अ कार, बाय के बाद कार आ रहा है, वीप्स इन द क्लास, वीप्स के बाद इन दी क्लास आ रहा है, क्लीन माई टीथ, क्लीन के बाद टीथ आ रहा है। अगर हम इसको फर्स्ट फॉर्म में यूज़ करेंगे तो सारे के सारे क्या आएंगे, ट्रांजिटिव, ठीक है। और अगर हम इसको चेंज कर लें, यानी सेकंड फॉर्म यूज़ कर लें या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगा दें, तो मैंने एक एग्जांपल सिर्फ आपको देने के लिए दिया है। ये देखें ही इज़ वीपिंग, वो रो रहा है। तो अगर हम फर्स्ट फॉर्म को चेंज करके I N G या सेकंड फॉर्म में यूज़ कर लें तो फिर जो है वो इंट्रांजिटिव के तौर पे यूज़ होगा। अदरवाइज़ आप देखें कि वो ट्रांजिटिव ही यूज़ होता है। तो मैंने ये दोनों आपको इसलिए करके दिखाया। ही इज़ वीपिंग यानी कि इसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं है तो ये इंट्रांजिटिव बन जाता है। तो अगर और भी अगर आप करना चाहें तो इसको कर सकते हैं। जिस तरह दे लाफ एट मी है तो इसको हम कर सकते हैं दे आर लाफिंग। वो कोई मसला नहीं, आप चेंज करेंगे तो वही मैं बताने लगी हूँ कि तब इंट्रांजिटिव बन जाएगा, अदरवाइज़ नहीं बनेगा। तो अगर आप ना भी बनाएं, आप पांचों के पांचों जो है फर्स्ट फॉर्म में यूज़ कर लें तो सबके आगे ट्रांजिटिव या आगे टिक कर लें तो ये भी बुरा नहीं है। मैंने सिर्फ एग्जांपल बताने के लिए आपको देखें ना, दे आर लाफिंग अगर हम चेंज करते हैं तो फिर ये इंट्रांजिटिव में यूज़ हो जाता है। तो इसके साथ ही हमारा 120 पेज की जो एक्सरसाइज है वो भी कंप्लीट।